कि यह कौन सा केड़ा है अगर आप जानते हैं तो यह बताईएगा और मेरी खियासे यह कंखजूर सायद है और बहुत बड़ा था कंखजूर हेलो प्राइएण निएलो कैसे है आप सभी लोग और आज अन्देशंडी का ब्लोग में दीकट नाशा बनारी है तो पर यह ना स्टे के ने बना ही क्यों क्यों यह बनाई हुड चाय और मैं कैसे हैं आप सब लोग मैं तताई दाई लग दालेएगा प्रेश कि तिस अपिवना हुई तो फ्रेंज बताइए कैसे है अपसदी लोग और आज में शाली पहने है तो तंडा मोसम भी है आज मेरे यहां का मोसम खोड़ा सा हलका सा है जदा गर्मी नहीं उमर देशी नहीं है तो कि आज गुप्टी नहीं मिकली है और मोसम भी ऐसी है जदा मोसम होता है तो अच्छा लगता है तो आज में शाली करने हैं तो आज में संदे कीसे बता लेती हम और मैंने कपड़े ही वह साखी में धुली है तोड़े से हजरील के कपड़े बचे हैं बात को हम दो देते हैं और आपने देखा की तोर्य में इतना जाड़ है ना मेरे भारे आसपास के खेत भी है और इधना जाड़ भी है ना इसी हुझे से खेला वो एतना बड़ा खेला आ गया अचानक से मैंने मुझे पोछा तो देखा एकम से मेरी हालका सा ममाल हुआ कि चिपक आते हैं तो फी छूटते हैं शे निगे बहुत ही मुष्पिर में आधना जाताइर नहीं यह भी हम लिए देखा है पर घुट जाते है लोग भी बहुत खतर्नाग को तुट घुटते हैं तो चूपते नहीं है तो चना और चुका है चना ओर चाय रहते हैं लगा श्रीजों को फिर मिलते हैं आपसे और आपको मौसम दिखाते हैं वह दोगा तक प्यारा मौसम है तो इस नास्ता करने के लिए चाय और चना तो हम तो बैट गए है नास्ता कर लेते हैं आज तो बहुत लेट में ऊठे थे वह बज़ रहे हैं क्योंकि आज संडे हैं तो दीरे-दीरे सारा काम करेंगे और जो भी नहीं आता है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजेगा पगल में पहले उसको दबा दिए प्लीज सपोर्ट किजिए हमाई चैनल को तकि आप सभी के सपोर्ट से मेरी हैल्प हो सके तो खाले दें और मैं आपको फुल रूटीन अपना सेयर कर रही हूं और इसके बा नहीं होता है तो इधर हमने पानी भरके रख लिया है सारा और यहां पर हम वाइफर लगा देते हैं और घर का सारा काम तो निपट गया था सिर्फ खाना बनाने का था वही बनाऊंगी और इसके बाद अब हम चलते हैं कप्रे डालने के लिए और हमारे यह मौसम बहुत तो रात के बारा बजे के बाद थोड़ा सा ठंडा मौसम हो जाता था और दिन बर गर्मी रहती थी तो इस वज़े से जुखाम सर्दी एकदम सी हो गया है और खासकर इस समय आंख आंक की समस्या और सर्दी जुखाम के तो बहुत ज़्यादा दिकते आ रही हैं और आप सभ पादा नहीं थे क्योंकि हमने एक दिन पहले मेंने सारे कप्टे धुल लिये थे कुछ बच्चों के ड्रस थे हैं हमारे मोसम बहुत आज पिल्कुट भूप नहीं निखली है कप्टे सारे पहला दिया है काली भरके रख दिया इसके लाइट पता नहीं कब चली जाए और इ सबादे रख आन रखे सब्स्माद को नहीं हमको हिसां लेकर घए हैं और हम को जाला साभे लेते हैं और शाफ बेβαब और यह नहीं हैं जाला साफ करने वाला सुभध के टाय में निया था मेरा जाला साफ करने आट को टूट गया था तो बस यहं काफि उंचा review तक पाुच करन है और जाला साफ हो जाता है और बहुत जोब होसरस निजन přback को हमने मरें निकाल दिया और फिलहा हैं अश्वाँ कती हैं और आप साफ यह अदो पर तो कितिनी कवालि काली सी है तो यह बारिश ही वज़े से हो गया है और ये आये हैं करन रासल लेकर आया है तो कुछ पैसे हैं बचे वही दे रहे हैं और इधर हम सब सफाई में लगे हैं तो संडी का दिन है थोड़ा सा टाइम मिला तो साथी साथ लगे रहते हैं और इन से मैं पंका साफ करा रही हूं ये जब दिखो तो म इसड़ी से लंबाई रहते हैं कि झालन बह cents करें चलोphone में फ़रे से लंबाई मार्वजास्व आप pony इंटो बस आप मैं थने पास स्वाइब का पयुक्ति जीमें तुरे का फूल नहीं का फूल हम रखते हैं यहां मिलता है झेल को यह लिए तुरे नहीं का पैस नहीं देसी हम इंग बहुत अची तुर्ई कंपर एती हम से अच्छ jogoत मंग हैं एंसराओ के यह समय को ऍशए भाट में हुर्ग उन जिसे को अश्य न कि 누नो है था गय्या इसमने के जाने जाल हो में लगता हुआ है तो मैं के जाना कर लाएं हमें जाय दे रहे और शुविटा बस मस्ती भरा इनका दिन रहता है और अच्छा भी लगता है कि जब बचे घर में मस्ती करते हैं और कुछ चाना प्हेल गया है तो बस इसके बाद में दिया बाती करने के लिए आ गई हूं टाइम हो गया है छे साड़े चे बजे के बाद में दिया बाती करते हूं तो यहां पितलसी माता के पास दिया जला दिया है और मंदिर में भी जला दिया है इसके बाद में खाना बनाने के लिए आगे हूं तो मैंने मुली के साको मैंने अच्छे से दो लिया है काट लिया है और अब हम काली डाल डाल देते हैं काली डाल जाने के पाद सबजी बहुत अच्छी बनती हैं बहुत टेच्टी बनती हूं हमेशा कोकर में ही बनाती हूं तो कोकर में नमक से रबाती है और कहते हैं कि जो मार्केट और खेत की जो तुरही है तो वो अपने अलगल पता चलता रहता है तो यह तुरही बहुत अच्छी बनती है और यह में कल दुपहर को बनाऊंगी नास्ते में और यहां पे तेखिए मैं आच्छी हूं और अब इसे हम अच्छे से घोड देंगे पशल बना था और फ़िआ अगर आप एक बार बनाऊंगे तो हमेशा ऐसी साग और सभी को पसंद जिसको नहीं पसंद आती ना इस तरीके से बना के आप खिला देगे तो और सभी को बहुत जबढ पसंद आए गाए तो मैं हमेशा से ऐसे ही साग बनाती हूं क्योंकि बच्च ऐसे ही खाते हैं तो ऐसे खड़ा काटके और डाल दू तो बस यही डाली हूं और बस जो साग है वह जाल दूँगी बस चुक यह है कि 10 से 15 मिनिट इसको अच्छे से हम चलाएंगे और साथी साथ मेने आटा को गुंद के रख लिया है रोटी भी सिक लेंगे और इसी तरीके से मेरा जो है रोटी रहता है रात का खाना तो बस हलका पुलका है खाना ज़्यादा है भी नहीं है सि यह जरू पताईेगा जब Mmm रोटी सेख एंवम Phillips हरीम यह वह लीएंओ पुलना सुरु होगी और इसके बास जितनी सारी रोटी होंगे सारी पूलना सुरुह जातीग है और प्लकुर गुबारे की तरह ़िए पर जो पहली होड़ी है इतना बश्राइब दो रोटियां होती हो जो कभी फूलती ही नहीं है, हमेंसा मेरे साथ होता है। मैं सोचते हूँ कि क्या सभी के साथ होता है। और यह देखिए, आप देख रहे हैं यह तीसरी रोटी है, और इतनी अच्छी से फूल चुकी है। कि मैं मैं मैंसा के लिए अब नहीं है यह अब होती होगी तो आपोसा तो मेरे साथ होते हैं। होता है कि इदम संधरिय अपने हिले होता है। मेरे साथ देखिए यह भी रोटिया फूल गए इसी तरीके से सारी रोटी हमारी फूल जाते हैं और यह हमारी जो पहली रोटी रहती है दो फस्ट और सेकेंड वाली तो वह कभी फूलती ही नहीं है हमेजा से में जब से मतलब रोटिया सेक रही हूं इस चीज को मैंने पहले पर कई सालों से में यह चीज गौर देती हूं कि हमेजा मेरी दो रोटिया जो होती है ना पहली रोटिया क्यों नहीं फूलती है और यह रोटिया क्यों फूलती है